Hello guys, welcome back to our YouTube channel W S academy, WAHEED SIR'S ACADEMY. उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। जैसे कि आपको पता है कि कल हमने बजटरी कंट्रोल जो है हमने अच्छे तरीके से ख़त्म किया, ठीक है। तो आज हम नया टॉपिक उठाने वाले हैं जो कि आपके इकोनॉमिक्स में भी मिलेगा, that is taxation, ठीक है गाइस। जो आप फिस्कल पॉलिसी पढ़ते हो वहाँ पे आपको टैक्सेशन ज़रूरी पढ़ना पड़ता है, और इसी में से पिछली बार भी एक क्वेश्चन आया था पंचायत अकाउंट असिस्टेंट में, ठीक। तो स्टार्ट करते हैं हम। तो ऑलरेडी आपको ये पढ़ाया हुआ है WAHEED SIR ने आ, बहुत ही अच्छे तरीके से, डीप तरीके से। तो मैं भी कोशिश करूँगा कि थोड़ा सा ठीक ठाक तरीके से मैं भी पढ़ा लूँ, ठीक है गाइस। तो let's start. तो सबसे पहले हम देखते हैं टैक्सेशन, ठीक है। The word tax has been derived from Latin word. जो टैक्स वर्ड है ना, ये लेटिन वर्ड से आया हुआ है, that is टैक्सोर। टैक्सोर वर्ड था लेटिन वर्ड, जिसका मतलब क्या था, टू एस्टिमेट, एस्टिमेट करना या अप्रिशिएट, ठीक है, उसकी काबिलियत को निखारना या इंक्रीज कुछ चीज़ करना या और वैल्यू या वैल्यू, ठीक है गाइस। तो टैक्स का मतलब, टैक्स जो वर्ड है ये लेटिन वर्ड से आया है टैक्सोर, इसका मतलब है अप्रिशिएट या वैल्यू या टू एस्टिमेट, ठीक है गाइस। उसके बाद हम देखते हैं tax is the amount paid by a person staying within territory limits of the sovereign state and is levied on individual goods, property, business services etcetera. याद रहे, टैक्स वो इंसान देता है जो कि विद इन टेरिटोरियल लिमिट्स में रहता है। फॉर एग्जांपल अगर ये फॉर एग्जांपल अगर ये इंडिया है, चलो ये मानते हैं इंडिया, ठीक है, ये इंडिया है, तो जो इस टेरिटरी के अंदर रहता है, चलो ये मानता हूँ ये टेरिटरी है, जो इस टेरिटरी के अंदर रहता है, ठीक है, हाँ, तो वो क्या करता है, वो हर एक इंसान टैक्स देता है। ये ज़रूरी नहीं है कि, कि वो यहाँ का ही हो या बाहर का, नहीं, अगर ये यहाँ पे रह रहा है इसको टैक्स देना पड़ेगा गाइस, ठीक है गाइस। तो देखो जी, टैक्स किस किस पे लगता है, एक तो इंडिविजुअल पे, ठीक है, एक तो गुड्स पे भी लगता है, प्रॉपर्टी भी लगता है, बिजनेस पे भी लगता है, सर्विस पे भी लगता है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं there is no direct quid pro quo quid pro quo between tax payers and the public authority. इसका क्या मतलब है, इसका ये मतलब है द, जो मैंने अभी बोला, ठीक है, the tax payer can not claim reciprocal benefits. याद रहे, अगर आप फॉर एग्जांपल टैक्स देते हो, आप ये नहीं सोचोगे कि मुझे इसके रिटर्न में कुछ मिलेगा, नहीं, आपको ये सोचना नहीं है, आपको टैक्स प्रोवाइड करना है और रिटर्न में आपको कुछ भी नहीं मिलेगा गाइज, ठीक है, कुछ भी नहीं मिलेगा। याद रहे, अगर फॉर एग्जांपल आप गवर्नमेंट को टैक्स देते हो, ठीक है, गवर्नमेंट आपको कुछ देता है, नहीं देता है, हाँ एक तरीके से देता है, अगर वो आपके रोड्स को ठीक करता है फॉर एग्जांपल, हाँ, अगर आपके रोड्स को वो ठीक करता है या आपके घर में इलेक्ट्रिसिटी देता है, वो होल देता है ना, वो खाली एक बंदे को देता है जिसने टैक्स दे दिया, जिसने टैक्स दिया या नहीं दिया, ये जो फैसिलिटी है ना रिटर्न में, ये हर किसी को मिलती है, तो इंडिविजुअली ये आपको नहीं मिलेगी, ठीक है गाइस। तो इसी को हम बोलते हैं हम there is no direct quid pro quo, ठीक है, between tax payers and the public authority, ठीक है। तो उसके बाद हम देखते हैं टाइप्स ऑफ टैक्स। जो आपके टाइप्स है वो मेन आपके पढ़ने हैं यहाँ पे दो टाइप्स, एक तो है डायरेक्ट, एक तो है इनडायरेक्ट टैक्स, ठीक है। पहले हम देखते हैं डायरेक्ट टैक्स होता क्या है। Direct tax, the tax where the impact and the incidence fall on the same person is called direct tax. इसका ये मतलब होता है कि अगर कोई बंदा है, अगर इस पे टैक्स चढ़ता है और यही टैक्स देता है, यही सेम बंदा टैक्स भी देगा, तो इसी को हम बोलेंगे डायरेक्ट टैक्स। जिस पे वो चढ़ता है टैक्स, ठीक है, उसी वही देता है। अब ये बोलोगे कि इम्पैक्ट क्या होता है और इंसिडेंस फॉल होता क्या है, ठीक है। The term impact here means one who has to pay. Impact means जिसको ये देना पड़ेगा, and incidence means who ultimately pay, और वो जो देता है, that means जिसको देना होता है, ठीक है, और जो देता है वो दोनों यहाँ पे क्या है, सेम बंदा है, सेम पर्सन होना चाहिए, ठीक है गाइस। हाँ, जिस पे ये टैक्स आएगा वही देगा, ठीक है। ये आपको क्लियर होगा जब आप इनडायरेक्ट टैक्स थोड़ा सा पढ़ेंगे। आगे बढ़ते हैं, डायरेक्ट टैक्स और those taxes the burden of which can not be shifted. याद रखना डायरेक्ट टैक्सेस वो टैक्स होते हैं अगर इस पे बर्डन है ना, ये किसी और पे ये बर्डन नहीं दे सकता, ये शिफ्ट नहीं कर सकता किसी और पे ये बर्डन, इसको ये खुद देना पड़ेगा, ठीक है guys. The central board of direct taxes, याद रहे the central board of direct taxes जो है ना, ये डील करते हैं हाँ with matters related to levying and collecting direct tax. याद रहे, ठीक है, ये जो चढ़ाते हैं टैक्स और कलेक्ट जो करते हैं, ठीक है, ये जो बताते हैं इसको कितना टैक्स आ गया, और ये जो कलेक्ट करते हैं ना वो कौन है, वो है central board of direct taxes. इनका काम यही होता है। एंड फॉर्मुलेटिंग, और ये फॉर्मुलेट करते हैं of various policies related to direct tax, बहुत सारी पॉलिसीज यही फॉर्मुलेट करते हैं, कौन, ये the central board of direct taxes, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, tax payers pays direct tax to government for different purposes. याद रहे बहुत सारे पर्पज़ के लिए डायरेक्ट टैक्स जो दिया जाता है वो डिफरेंट पर्सन डिफरेंट पर्पज़ के लिए दे सकता है, इंक्लूडिंग रियल प्रॉपर्टी टैक्स, ठीक है, ये भी डायरेक्ट होता है। पर्सनल प्रॉपर्टी टैक्स ये भी डायरेक्ट होता है। इनकम टैक्स डायरेक्ट होता है। टैक्सेस ऑन एसेट्स डायरेक्ट होता है। गिफ्ट टैक्स डायरेक्ट हो, एफ बी टी डायरेक्ट होता है, ठीक है। कैपिटल गेन्स टैक्स, ठीक है, ये भी डायरेक्ट, और वेल्थ टैक्स, ठीक है, ये बहुत सारे हैं ये डायरेक्ट टैक्स होते हैं। इसके बाद आता है इनडायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है? The tax where the impact is on one person, impact किसी पे होगा, and incidence on another person is called indirect tax. Impact means किसी पे, फॉर एग्जांपल इस इंसान पे ये इस इंसान को देना होता है टैक्स, लेकिन ये शिफ्ट करता है किसी और बंदे को, ठीक है, तो वो इसके बदले देता है, चढ़ता है किसी और पे है टैक्स लेकिन देता कोई और है, इसको हम बोलते हैं indirect tax. For example, for example for ये सेल्स टैक्स अगर हम देखते हैं, ठीक है, सेल्स टैक्स क्या है? इनडायरेक्ट टैक्स। ये चढ़ता है किस पे? फॉर एग्जांपल रिटेलर पे जो सेल करता है, ठीक है, लेकिन रिटेलर कहाँ से लेता है? कस्टमर से। वो इसको टैक्स क्या इंक्रीज करता है। फॉर एग्जांपल अगर ये दो सौ रुपये का चीज़ है कोई, टैक्स का चढ़ता है फॉर एग्जांपल ट्वेंटी रुपीज़, ये कस्टमर से लेता है टू ट्वेंटी, ना कि टू हंड्रेड, ठीक है। तो that means tax इस पर चढ़ा चढ़ा था सेलर पे, ठीक है, लेकिन देता कौन है? कस्टमर। देता कौन है? कस्टमर देता है, ठीक है, इसको हम बोलते हैं indirect tax. For example sales tax is paid by seller who collects it from buyer. याद रहे सेल्स टैक्स किस पे चढ़ता है? सेलर पे, लेकिन वो बायर से ही लेता है। क्या लेता है? बायर मीन्स कस्टमर से लेता है। इन अदर वर्ड्स में हम कह सकते हैं indirect taxes are those tax the burden of which by nature is shifted from one person to another person. जिसका बर्डन जो होता है वो किसी और पे शिफ्ट करता है गाइज, ठीक है, तो उसी को हम बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। आया समझ में? उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, it is imposed on one person but is paid partly और होली बाय अनदर। ज़रूरी नहीं है कि सारा कोई और देगा, वो पार्टली थोड़ा सा उसका एक हिस्सा किसी और से भी और हिस्सा लेंगे उसका, ठीक है, तो पार्टली और होली दूसरा बंदा देता है, ठीक है guys. Indirect taxes includes, indirect tax में कौन कौन आता है? जैसे कि customer, custom duty, sales tax, VAT, GST etcetera, ठीक है गाइस। आगे बढ़ते हैं हम सम इंपॉर्टेंट डायरेक्ट टैक्स। अब हम टाइप्स ऑफ डायरेक्ट टैक्सेस पहले पढ़ेंगे। सम इंपॉर्टेंट डायरेक्ट टैक्स में डायरेक्ट टैक्सेस सबसे पहला इंपॉर्टेंट कौन है? पहला that is fringe benefit tax, that is F B T. ऊपर मैंने एग्जाम्पल में लिखा था एफ बी टी, तो वो क्या होता है? फ्रिंज बेनिफिट टैक्स, ठीक है। Tax that an employee, uh, employer has to pay instead of the benefits that are given to his और हर कंपनी। याद रहे फॉर एग्जांपल कोई बंदा किसी में काम करता है, कोई एम्प्लॉय है, ठीक है, वो क्या करता है, उसको टैक्स देना पड़ता था। अभी नहीं ये टैक्स देना पड़ता है, लेकिन इससे पहले ये टैक्स जब था एफ टी बी तब ये टैक्स देना पड़ता था। क्यों? फॉर एग्जांपल ये कि, किसी कंपनी में है तो इसको कुछ बेनिफिट्स चाहिए, ठीक है, इसको कुछ क्या चाहिए? बेनिफिट्स। फॉर एग्जांपल इसको टेलीफोन करना है घर वालों को, ये घर से दूर है, तो इसकी जो सर्विसेज है, ठीक है, सारी, या जो ये फ़ायदा उठाता है, फॉर एग्जांपल ये ये जो बंदा है ये क्या करता है, ये इसको खाना मंगवाना है, ये ऑर्डर करता है किसी और से, तो इसको टैक्स देना पड़ता है, ठीक है गाइस। तो याद रहे, तो इसी को हम बोलते हैं F B T, tax they that an employer, यानी कि एम्प्लॉयर ही देता है, has to pay instead of benefits that are given to his और हर एम्प्लॉयज़, ठीक है guys. The list of benefits encompassed a wide range of privilege, services, facilities ये लेता है, एमिनिटीज़ और डायरेक्टली और इनडायरेक्टली लेता है, ठीक है, by an employer to current और फॉर्मर एम्प्लॉय एम्प्लॉयज़, चाहे वो फॉर्मर एम्प्लॉयज़ हो या करंट एम्प्लॉयज़ हो, जब वो कोई बेनिफिट लेते हैं कंपनी से तो उनको टैक्स देना पड़ता था उस बेनिफिट्स के लिए, ठीक है, उस फैसिलिटी के लिए, तो उसी को हम बोलते थे F D F B T, ठीक है गाइज। भी चाहे वो सिंपल क्यों ना हो, जैसे कि टेलीफोन रिइम्बर्समेंट फ्री और कंसेशनल टिकट्स, जैसे कि फॉर एग्जांपल इनको टे, टेलीफोन करना, इसको क्या बोलते थे, जितना आप कर सकते हो जाओ करो। फॉर फॉर एग्जांपल जैसे कि कोई कंपनी देती है आपको फ़ोन कंपनी की तरफ से, ठीक है, आपको जितनी मर्जी होगी वो आप इतना ये यूज़ कर सकते हो, आपको कोई खर्चा भी नहीं, नहीं देना पड़ता है। या टिकट्स आप लेते हो, जितने भी आप लोगे वो कंपनी पे कर, लेकिन इसके बदले आपको टैक्स देना पड़ता था गाइज, ठीक है। और even contribution by the employee, चाहे वो कंट्रीब्यूशन क्यों ना हो एम्प्लॉय का to the superannuation fund. For example कोई फंड आपको जमा करना है, ठीक है, हाँ, वो क्या करते थे, वो कंपनी क्या करते थे, जो टैक्स आप पहले भरते थे उसी में से उठाते थे और ये फंड जमा करते थे हर किसी एम्प्लॉयर से। F B T was introduced as a part of finance bill, ये कब इंट्रोड्यूस किया गया, 2005 में, किस में, फाइनेंस बिल में। एंड वाज सेटअप एट, ये किस पे सेटअप किया गया, thirty percent of the cost of benefit is given by the company. कितने परसेंट, थर्टी परसेंट के कॉस्ट के बेनिफिट्स पे, ठीक है। F B T was abolished, ये फिर ख़त्म ही किया गया in 2009 union budget of India में, ठीक है गाइस, यूनियन गवर्नमेंट ने ख़त्म किया था गाइस, ठीक है। उसके बाद आता है दूसरा टाइप डायरेक्ट टैक्स है, that is minimum alternate tax, M A T MAT, minimum alternate, minimum alternate means minimum, minimum come, alternate means जो कि आपको किसी के बदले देना पड़ेगा। Min-, minimum alternate tax is a provision in direct tax laws to limit tax exemption availed by companies so they pay at least minimum amount of tax to the government. For example, for example आपको मैं बोलता हूँ, को, फ-, फ-, कोई कंपनी है, उसको बोला गया है कि आपको क्या करना है, आपको टैक्स देना पड़ेगा। हाँ, आपको क्या करना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। कब, जब आप 10 लाख रुपए कमाओगे, आपको for example ten K rupees tax देना पड़ेगा जब आप 10 लाख रुपीज़ कमाओगे, ठीक है। और फॉर एग्जांपल फाइव के आपको देना पड़ेगा जब आप 5 लाख रुपीज़ कमाओगे। और आपको अगर आप 5 लाख से कम कमाते हो तो आपको ज़ीरो टैक्स देना पड़ेगा, ज़ीरो, ठीक है। तो ये कुछ लॉज होते थे, जैसे कि जीएसटी में भी चलो छोड़ो अभी जीएसटी को अभी हमने पढ़ा नहीं है, बहुत सारे ऐसे लॉज होते थे। लेकिन क्या बोलता है कि को, को, कभी कभार क्या होता था, ये अपनी स्टेटमेंट जो है ना, फॉर एग्जांपल अगर ये दस लाख रुपए कमाते थे, ये क्या दिखाते थे, ये चार लाख ही दिखाते थे, ठीक है। तो ये बताते थे हमने चार लाख ही कमाए, लेकिन असल में कितना कमाया था हमने, टेन लाख। तो फिर गवर्नमेंट ने क्या किया, फिर गवर्नमेंट ने ये टैक्स लगा लिया कि ये अगर ये चार लाख भी कमाता है कम से कम इसको देना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर इसको ट्वेंटी परसेंट अभी देना पड़ता था इसमें से टैक्स, लेकिन अब इसको पाँच ही परसेंट लो, दस ही परसेंट लो, बारह परसेंट लो, लेकिन इससे लो कम से कम मिनिमम टैक्स ले लो ताकि ये गड़बड़ ना करे, ठीक है। As they pay at least minimum amount of tax to the government. As per income tax act, as per income tax act क्या बोलता है, if a company's taxable income is less than a certain percentage, याद रखना अगर taxable money means for example अगर दस लाख रुपए इसके इनकम थे जिस पे टैक्स चढ़ता था, अगर उससे कम हुआ, अगर उससे कम हुआ, ठीक है, of the booked profits, then by default, by default से ही that much of book profits will be considered as taxable income. याद रखना, तो वो चार लाख रुपए भी क्या माना जाएगा कि टैक्सेबल इनकम है, ठीक है गाइस। फॉर एग्जांपल अगर गवर्नमेंट जो है उसको पता है कि अगर ये सोर्सेस लेता है, रिसोर्सेस लेता है, ठीक है, वो अगर इसको प्रॉफिट कमाना होता है टेन लाख रुपीज़, लेकिन हमें ये दिखाता है चार लाख ही, ये बोलता है कि चलो इसने तो गड़बड़ की, लेकिन इस पर भी मैं इसको चढ़ाऊंगा क्योंकि हमारे हिसाब से ये टेन लाख रुपीज़ कमाना चाहिए, लेकिन ये दिखाता है फोर लाख रुपीज़ ही, ठीक है। तो हाँ इस पर भी ये क्या दे, देगा, इस पर भी ये टैक्स, इसी को हम बोलते हैं मिनिमम अल्टरनेट टैक्स, ठीक है। It is called MAT and is direct tax, और ये डायरेक्ट टैक्स होता है। It was introduced to deter some companies in such a way that they end up paying zero और नो टैक्स। याद रखना ये किस लिए बनाया जाता था, ताकि ये जो कंपनी जो है ये क्या ज़ीरो टैक्स देती थी, ठीक है, ये दिखाती थी कम, लेकिन इसीलिए बनाया जाता to the government. The current rate of MAT is, अभी करंट रेट क्या है मैट की, 18.5% देना पड़ता है गाइस। उसके बाद आता है तीसरा type, that's alternative minimum tax, A M T. एक तो था एम ए टी, ए एक है ये alternate minimum tax. A M T places a floor on the percentage of taxes that a filer must pay to the government, no matter how many deduction credit the filer may claim. For example कोई कंपनी है, ठीक है, क्या होता था पहले, पहले होता था फॉर कोई कंपनी है, ये इसमें इसके पास उतने ज़्यादा पैसे नहीं है, फाइनेंशियल ये कमज़ोर है, ये क्या करती थी, लोन्स लेती थी, क्रेडिट्स लेती थी, ठीक है। हाँ, तो, तो क्या होता था इसमें डिडक्शंस होती थी, डिडक्शन मीन्स इसमें कम पैसे होते थे, ठीक है। जब एक कंपनी डूबती डूबती चली जाती थी तो ये क्या होती थी, इसमें नो टैक्स चढ़ता था क्योंकि उतना ज़्यादा ये कमाता नहीं था, या फिर गवर्नमेंट देखती ये तो इतने सारे क्रेडिट्स ले लेता है हमसे, ये कहाँ से टैक्स पे कर सकता है वह, ठीक है। तो इनने क्या किया, इन्होंने इनने ये बताया कि नहीं, इनको, इनको भी देना पड़ेगा। अगर ये बिजनेस यूज़ कर रहे हैं ना, बिजनेस चलाते हैं, हाँ हमें उससे कोई गर्ज नहीं, लेकिन इसको भी देना पड़ेगा, ठीक है। No matter how many deductions और credit the filer may claim under the existing provision of the income tax, MAT and AMT are levied on companies and limited liability partnership. या यानी कि मैट जो कंपनी के लिए होता है ना, सेम एएमटी क्या होता है, limited liability partnerships. For example छोटी सी फर्म है ना, उसके लिए एएमटी लगता है, और जो बड़ी बड़ी कंपनी है उसके लिए मैट लगता है, ठीक है। That means what is MAT to the companies, जो मैट कंपनी के लिए है ना, एएमटी उसी तरह एलएलपीज के लिए है, that is limited liability partnerships के लिए भी है। उसके बाद आता है फोर्थ टाइप डायरेक्ट टैक्स का, that is corporate tax. Corporate tax क्या होता है, पेड बाय कंपनीज। ये कौन देता है, companies and corporations on their benefits, on their profits. Profits पे ये जो टैक्स लगता है ना, किस किन को लेके, कंपनीज और कॉरपोरेशंस को, उसी को हम कॉर्पोरेट टैक्स बोलते हैं। तो ये भी डायरेक्ट टैक्स है। उसके बाद आता है इनकम टैक्स। इनकम टैक्स तो आपको पता ही है, इनकम टैक्स किस पे लगता है, levied on and paid by the same person. ये कौन देता है और जिस पे चढ़ता है और देता कौन है, same person, according to the tax brackets as defined as a income tax department. यानी, यानी कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के हिसाब से जितना इसको टैक्स देना पड़ेगा उतना ही ये वहाँ से लेते हैं, उसको हम वो, ठीक है। उसके बाद आता है ई स्टेट ड्यूटी। स्टेट ड्यूटी में क्या आता है, पेड बाय एन इंडिविजुअल, एक इंडिविजुअल देता है in case of inheritance. For example ये किसी, फॉर एग्जांपल कोई कि-, किसी बंदे पे कोई डायरेक्ट टैक्स चढ़-, चढ़ता है, लेकिन क्या करता है ये, फॉर एग्जांपल गुजर गया, ठीक है, या इसने क्या किया, इसने अपना जो बेटा है, सन जो है, इसको क्या किया, अपनी कंपनी संभाली, तो ये जो सन है ना, ठीक है, ये इस पे टा-, टैक्स देगा, जिसको हम बोलेंगे स्टेट ड्यूटी, ठीक है। Gift tax, gift tax means an individual receiving the taxable gift pays tax to the government. जब वो गि-, कोई इंडिविजुअल गिफ्ट लेगा तो उसको भी क्या देना पड़ेगा, गिफ्ट टैक्स। क्या देना पड़ेगा, टैक्स, जिसको हम गिफ्ट टैक्स देना, अ, बोलते हैं। किसको देना पड़ेगा, गवर्नमेंट को। अब है कुछ इंपॉर्टेंट इनडायरेक्ट टैक्सेस, कुछ इंपॉर्टेंट इनडायरेक्ट टैक्सेस। सबसे पहले आता है इसमें एक्साइज ड्यूटी, ठीक है guys, excise duty payable, uh, by the manufacturer who shift the tax burden to retailers and wholesalers. या याद रखना, अब इनडायरेक्ट की बात है, that means जिस पे चढ़ता है ना वो नहीं देगा, कोई और देगा इसके बदले, ठीक है। याद रहे ये मैन्युफैक्चरर पे असल में, असल में किसको देना होता है, मैन्युफैक्चरर को, लेकिन ये शिफ्ट करता है बर्डन किसको, रिटेलर्स को और होलसेलर्स को, कस्टमर को नहीं, रिटेलर्स को और होलसेलर को, ठीक है। Excise duty is imposed on goods manufactured within the country. याद रहे एक्साइज ड्यूटी खाली उस पर लगता है जो वो गुड्स जो कि कहाँ पे बनते हैं, विद इन the country, ना कि आउटसाइड जो आएगा, ठीक है। It has, it has to be paid by manufacturer before he can take his goods out of the, uh, factory premises. याद रहे तब तक ये फैक्ट्री प्रीमिसेस के बाहर नहीं ले सकता है गुड्स, ठीक, भेजने, भेजने के लिए जब तक नहीं इसका टैक्स देगा।
ठीक है गाइस, तो ये फैक्ट्री प्रीमिसेस जब तक गुड्स फैक्ट्री प्रीमिसेस में होंगे तब तक इसको टैक्स देना पड़ेगा, जब ही ये बाहर निकालेगा तो ये इलीगल माना जाएगा विदाउट टैक्स। ठीक है, excise duty is imposed by the central government. ये कौन देता, ये कौन इम्पोज करता है? Central government, except excise on alcohol. जो एक्साइज ऑन अल्कोहल चढ़ता है ना या नारकोटिक्स चढ़ता है, ये स्टेट गवर्नमेंट को इम्पोज करना पड़ता है, लेकिन इस इनके बगैर जितनी भी एक्साइज ड्यूटी है, ठीक है, वो देना पड़ता है। वो इम्पोज कौन करता है? Central government. आगे बढ़ते हैं, इसका दूसरा टाइप क्या है? Sales tax. Sales tax आपको अभी भी समझ आ रहा होगा। वहाँ पे क्या हो रहा था, वहाँ पे मैन्युफैक्चरर को असल में टैक्स देना था, लेकिन देता कौन था? होलसेलर या रिटेलर। यहाँ पे क्या है, ये पड़ता है होलसेलर या रिटेलर को ये क्या टैक्स देना होता है, लेकिन असल में, लेकिन देता कौन है? कस्टमर। ठीक है, तीन हैं यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे देखो जी, एक तो मैन्युफैक्चरर, एक तो रिटेलर, एक तो कस्टमर। या यानी इससे पहले हमने अभी देखा था एक्साइज ड्यूटी किस पे चढ़ता है? मैन्युफैक्चरर, लेकिन देता कौन था? रिटेलर। लेकिन यहाँ पे अब जो सेल्स टैक्स है ना वो रिटेलर पे चढ़ता है, लेकिन देता कौन है? कस्टमर। ठीक है गाइस, तो ये क्या करता है, ये बर्डन जो है ना अपना वो कस्टमर पे देता है। हाँ, ये सेल्स टैक्स इस पे चढ़ाता है, गुड्स पे या जो भी सर्विस होंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन, ये सॉरी पार्ट नंबर थर्ड यानी कि टाइप, हाँ थर्ड टाइप के कस्टम ड्यूटी। कस्टम ड्यूटी क्या है? इंपोर्ट ड्यूटीज़। देखो जी, कस्टम ड्यूटी जो है ना ये उन प्रोडक्ट्स पे होता है ना जो कि या तो यहाँ से बाहर जाएंगे या बाहर से किसी और हमारे कंट्री में आएंगे। ठीक है गाइस, जो ये प्रोडक्ट जो होता है इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम जो होता है इन पे चढ़ता है कस्टम ड्यूटी। लेकिन खाली अब हम क्या बोलेंगे? इंपोर्ट। क्या हम बोलेंगे? इंपोर्ट ड्यूटी। क्यों इंपोर्ट ड्यूटी क्यों बोलेंगे? देखो, जब आप एक्सपोर्ट करोगे यहाँ से ही किसी और फॉरेन कंट्री में अपना प्रोडक्ट दोगे, अगर आप पहले ही यहाँ पे टैक्स दे लगाते हो तो ये महंगा हो जाएगा ना, ये कौन लेगा बाहर? कोई नहीं। तो इसीलिए गवर्नमेंट क्या करता है, जो एक्सपोर्ट करता है ना गुड्स, उन पे टैक्स नहीं लगाता, उन पे पहले क्या, ताकि ये महंगा ना हो जाए और फॉरेन कंट्री में ये, ठीक है, अच्छे से बिके। लेकिन जो फॉरेन फॉरेन से आता है ना इधर इंपोर्ट होता है, ठीक है, उस पर ये टैक्स लगाता है। इसलिए ये जो टैक्स है ना एक तरफा है, वरना दोनों को ये हो सकता है, कस्टम ड्यूटी दोनों के लिए है, इंपोर्ट भी एक्सपोर्ट भी, लेकिन फिर भी हम इंपोर्ट ही बोलेंगे। क्यों? क्योंकि एक्सपोर्ट पे ज़्यादा हम टैक्स नहीं लगाते। Import duties levied on goods from outside the country, ये आते हैं outside the country, ultimately paid for the for by consumers and retailers. ये कौन देता है? कंज्यूमर रिटेलर देता है। Custom duty is of three types, याद रखना तीन टाइप्स की कस्टम ड्यूटी है। एक तो बेसिक कस्टम ड्यूटी, एक तो काउंटर वेलिंग ड्यूटी, ठीक है, जिसे हम सीवीडी बोलते हैं, और एंटी डंपिंग ड्यूटी। याद रखना, पहला हम देखेंगे बेसिक कस्टम ड्यूटी क्या होता है, जो बेसिक होता है, जो एक प्रोडक्ट के लिए होता है वही दूसरे प्रोडक्ट के लिए सेम होता है, ठीक है।
ये tax. Basic custom duty means that the rate of a custom duty which is imposed on most products imported into the country. बहुत सारे प्रोडक्ट जो आते हैं उन पे जो लगाया जाता है टैक्स वही होता है बेसिक का। Basic duty is popularly called peak rate of custom duty. याद रखना बेसिक ड्यूटी जो होती है ना इसको हम पीक रेट भी हम बोल सकते हैं हम किसका, कस्टम ड्यूटी का। उसके बाद आता है काउंटरवेलिंग ड्यूटी यानी कि सीवीडी, ठीक है। CVD is a duty imposed on such imported products, ये उन प्रोडक्ट्स पे लगता है ना whose price may be lower than the price of similar domestic product. For example कोई सोप है जो कि डोमेस्टिक फॉर इंडिया में बनी है, ठीक है, इंडिया में बनी है, इसकी रेट है टेन रुपीज़, और कोई बाहर से आ रही है सेम सेम सोप, इसमें सेम इन जो मतलब वाइटामिन या जो कोई वाइटामिन सी है या कुछ भी है, ठीक है, वो सेम है, वो क्वांटिटी भी क्वालिटी भी सेम है, लेकिन ये बोलते हैं कि नहीं आठ ही रुपये, ठीक है, फॉरेनर बोलते हैं कि ये हमें आठ ही रुपये में यहाँ पे बेचनी है, तो क्या करता है, तो जिसकी वजह से क्या होगा, ये जो डोमेस्टिक प्रोडक्ट है डोमेस्टिक कंपनी ये ख़त्म हो सकती है। क्यों? क्योंकि सारे प्रेफर करेंगे आठ रुपये की, क्योंकि इसमें भी यही मिलता है, इसमें भी यही, तो सारे बोलेंगे ना कम रे-, रेट क्या हम यही बे-, यही खरीदेंगे। तो क्या करता है गवर्नमेंट, यहाँ पे गवर्नमेंट क्या करता है, टैक्स लगाता है इस पर ताकि ये बराबर हो जाए, जितना ये टेन रुपीज़ की है ये भी टेन रुपीज़ की बने या इलेवन रुपीज़ की बने, ठीक, ठीक है, ताकि हमारा डोमेस्टिक कारोबार का कंपनी जो है वो भी चले और जो इम्पोर्ट हो रहा है, ठीक है, वो भी हाँ यहाँ पे खरीदे, उसको हम बोलते हैं काउंटर वेलिंग ड्यूटी, ठीक है। तो CVD is duty imposed on such imported product whose price may be lower than the price of similar domestic product due to the subsidy given by the exporting country, ठीक है गाइस। उसके बाद आता है एंटी डंपिंग ड्यूटी, या इसमें आया था क्वेश्चन इस पे, ठीक है, डंपिंग पे याद रखना, आप देखना पंचायत अकाउंट असिस्टेंट में। Duty imposed on such of the imported product, ये उन प्रोडक्ट्स पे लगता है ना which may be deliberately sold by an exporting nation to the importing nation at a price which may be lower than the price at which it is sold in the exporting nation's home market in order to capture the foreign market. याद रखना ये इसका क्या मतलब है, फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल कोई प्रोडक्ट है यूएसए में, ये इंपोर्ट हो रहा है इंडिया में, ठीक है गाइस, फॉर एग्जांपल यूएसए में ये दस टेन रुपीज़ का भेजा जाएगा, ठीक है, और इंडिया में क्या करते हैं, ठीक है, ये मेन मार्केट जो है इसका है टेन रुपीज़ में, लेकिन ये क्या करते हैं, ये बोलते हैं नहीं मैं इंडिया का सारा मार्केट जो है अपने कब्ज़े में लेना चाहता हूँ, ये प्रोडक्ट ये सबसे ज़्यादा यहाँ पे बेचना चाहता हूँ, इनका मार्केट ही ख़राब करना चाहता हूँ। तो ये क्या करता है, ये अगर दस रुपये यहाँ पे अपनी जगह पे बेचता था ना, इंडिया में आठ रुपये ही बेचता है, ठीक है, और इसको हम बोलते हैं हम डंपिंग। क्या हम बोलते हैं हम डंपिंग। ये जो प्रैक्टिस करते हैं ना, एक अपने मार्केट में ज़्यादा पैसे ला ये चढ़ाते और यहाँ पे कम, क्योंकि ताकि यहाँ का मार्केट इनके कब्ज़े में आए, इसको हम बोलते हैं हम डंपिंग। और ये इलीगल एक्ट है, तो इंडिया क्या करता है, इस पर टैक्स लगाता है ताकि क्या हो जाए, इसे एक्स्ट्रा हो जाए या बराबर हो जाए। तो इसी को हम बोलते हैं anti dumping duty. Duty imposed on such imported products which may be deliberately sold, ये डेलिबरेटली सोल्ड किए जाते हैं बाय एन एक्सपोर्टिंग नेशन, जहाँ से एक्सपोर्ट किया गया to an importing nation. Importing nation कौन है, ठीक है, हमारी इंडिया, ठीक है, at a price which may be lower, किस प्राइस पे, जो कि लोअर होगा the price at which it is sold in exporting nations home market, जहाँ पे होम मार्केट में बेचा जाता है उससे lower, in order to capture foreign market, ताकि फॉरेन मार्केट को कैप्चर करे, ठीक है guys. The this practice is called dumping. और यही क्वेश्चन आया था डंपिंग होता क्या है, ठीक है। उसके बाद आता है और एक indirect, that is entertainment tax. Entertainment tax क्या होता है, liability is on the cinema owners. ये सिनेमा ओनर्स पे असल में लाइबिलिटी होती है, टैक्स होता है जो कि ट्रांसफ़र करता है ना फिर सिनेमा गोअर्स पे। सिनेमा गोअर्स मीन जो मतलब मूवीज़ देखते हैं ना सिनेमा में, ठीक है, उन पे ये टैक्स देता है, ठीक है। For example ticket hundred rupees की होगी, ये बोलेगा कि वन फिफ्टी आपको पे करना पड़ेगा, ये टैक्स भी आपको, आपको ही दे, लेकिन असल में किसको देना पड़ता था, सिनेमा ओनर्स को, लेकिन देता कौन है, देता हो है सिनेमा गोअर्स, ठीक है। उसके बाद आता है fifth one, that is service tax. Service tax भी क्या है, डायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स, ठीक है, charged on services rendered to customers, ठीक है, such as food bills in a restaurant. याद रखना ये सर्विस पे चढ़ता है, असल में किसी और को देना पड़ता है, लेकिन देता कौन है, कस्टमर देता है जो सर्विस लेता है, ठीक है गाइस। उसके बाद आता है वैल्यू एडेड टैक्स, वैट, ठीक है। वैल्यू एडेड टैक्स क्या होता है, value added tax, added tax, added, added, value add means इसका ऐड होगा इंक्रीज, वैल्यू होगा इंक्रीज होगा, ठीक है, टैक्स का वैल्यू ऐड होगा। तो value added tax is a tax imposed on value addition, ये वैल्यू एडिशन पे ये इम्पोज किया जाता है at each stage from the wholesaler to retailer to final consumer. याद रखना बहुत सारे स्टेज होते हैं, फॉर एग्जांपल ये मैन्युफैक्चर है, ठीक है, फिर आता है होलसेलर, फिर आता है रिटेलर, फिर आता है हमारा अपना कस्टमर, ठीक है। तो ये फॉर एग्जांपल इस पे आपको hundred rupees for example tax, ये टैक्स देना पड़ेगा गवर्नमेंट को। फॉर एग्जांपल यहाँ से गवर्नमेंट कितना लेता है, एटी, ए, चलो मैं मानता हूँ सेवेंटी रुपीज़, बचा कितना थर्टी, यहाँ से कितना देना पड़ेगा इसको टेन रुपीज़ ही, यहाँ से कितना टेन रुपीज़ ही, यहाँ से कितना टेन, तो ये हंड्रेड लेगा, ना कि यहाँ पे हंड्रेड लेगा, यहाँ पे हंड्रेड, यहाँ पे हंड्रेड, यहाँ पे हंड्रेड, नहीं। तो वे वे वैल्यू ऐड होता है, जितना लेवल्स इंक्रीज होते हैं। पहले यहाँ पे क्या होती है, बिल्स मानी जाती है, अगर बिल्स दी होगी ना फॉर एग्जांपल, वो देखते हैं कि कितना यहाँ पे टैक्स दिया है, और आगे जो आने वाला है फॉर एग्जांपल रिटेलर आने वाला है या कंज्यूमर आने वाला है, उनको कितना हमें लेना पड़ेगा गाइस, ठीक है, ठीक है। तो बहुत सारे लेवल जो है ऐड हो, होता है, so that each stage tax is paid only on the different between the price at which it is bought and the price at which it is sold. तो ये क्या होता है, डिफरेंट जब ये ख़रीदा जाता है और बेचा जाता है, इनका टैक्स क्या होना चाहिए, डिफरेंट होना चाहिए, ठीक है।
The most important virtue of VAT is that there has to be use of bills. याद रखना बिल्स यहाँ पे ज़रूरी होती है एट ईच स्टेज पे, which ensures that tax evaded at one stage can get caught at the next stage. जो टैक्स इन्होंने नहीं भरा, फॉर यहाँ पे नहीं भरा गया, यहाँ पे भरना है। फॉर एग्जांपल होलसेलर ने नहीं दिया, वो रिटेलर पे भरना है। अगर रिटेलर नहीं देगा वो कंज्यूमर को देना पड़ेगा। तो अलग अलग, ठीक है, तो किसी न किसी जगह तो अपना गवर्नमेंट जो है वो टैक्स लेता ही लेता है। स्टेट लेवल वैट जो होता है, state level introduced in India from April 2005 में इंट्रोड्यूस किया गया था और इसी ने रिप्लेस किया था सेल्स टैक्स। पहले होता था सेल्स टैक्स, अब सेल्स टैक्स नहीं होता था, अब कौन होता है, अब होता है स्टेट लेवल वैट, ठीक है। Value the state level VAT is nothing but a sales tax. ये कुछ नहीं है, ये सेल्स टैक्स ही है। आप बताओगे सेल्स टैक्स तो था, अब क्यों वैट आ गया, ठीक है। हाँ, तो, तो डिफरेंस होनी होगी ना कुछ ना कुछ। The only difference being the sales tax was not based on value addition. Sales tax value addition पे नहीं होता था, ठीक है गाइस, वहाँ पे, ठीक है, वैल्यू एडिशन नहीं होता था, इसलिए ये चेंज किया गया। VAT only on the stage of the VAT only on the stage of sale, ये खाली सेल पे लगता है वैट, सेल जब सेल होती है ना तब जाके लगता है। सेन वैट जो है ना was till the stage of manufacturing. CENVAT कब तक लगता है? स्टेज ऑफ मैन्युफैक्चरिंग के, मैन्युफैक्चरिंग तक। उसके बाद जो सेल्स होती है ना वो वैट लगता है, ठीक है गाइस। उसके बाद और एक टैक्स है, last tax, that is goods and service tax. याद रहे ये थोड़ा सा डीप हमने पढ़ना है, जीएसटी हमने डीप पढ़ना है, ठीक है। तो ये हम इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। तो कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखना।